Bansur का किला, जिसे बनवाया था पृथ्वीराज चौहान के वंशज रहे उदयपाल सिंह बानसूर ने, जिनके नाम पर इस शहर का नाम भी पड़ा, बानसूर। इस किले का निर्माण सोलहवीं शताब्दी में शुरू हुआ और सत्रहवीं शताब्दी में खत्म हुआ। ऐसा बोला जाता है कि यहाँ पर कैदियों को रखा जाता था और यहाँ बनाई गई थी ऐसी सुरंग जो अलवर तक जाती थी और अलवर से भरतपुर तक। इस किले में एक ऐसा विचित्र कुआँ था जो सतह से 300 फीट ऊपर बना हुआ था। और क्या था इस बानसूर किले का रहस्य, जिसमें बावड़ी, कैदियों के कक्ष, रानी महल, कुआँ और सुरंग बनी हुई थी। साथ ही साथ बने हुए थे मंदिर भी। तो चलिए जानते हैं इस बानसूर किले के रहस्य को और शुरू करते हैं ये व्लॉग। राम राम सर सभी को, खम्बा गणिसा राजस्थान, मेरा देश मेरा भारत। दोस्तों मैं आ गया हूँ बानसूर के किले में, जो कि जयपुर से 133 और दिल्ली से एक सौ सड़सठ किलोमीटर पड़ता है। अलवर से ये 45 किलोमीटर की डिस्टेंस पर है। तो आज ये चलते हैं, इसके दो दरवाजे हैं। ये पीछे का दरवाज़ा है जिससे हम एंट्री ले रहे हैं और ये आज के टाइम पे मॉडिफाइड हो चुका है क्योंकि जीर्णोद्धार हुआ था यहाँ पे। यहाँ पर एक मनसा माता का मंदिर है, उसके चलते। तो दोस्तों आपको बता दूं, इस किले का निर्माण कराया था पृथ्वीराज के वंशज थे सोलहवीं सत्रहवीं शताब्दी में, जिन्होंने एक गांव बसाया था मदनपुर, उनका नाम था मदन सिंह। उनके सत्रह बेटे थे, उनमें से एक बेटा था उदयपाल सिंह बानसूर, जिन्होंने इस बानसूर के किले का निर्माण कार्य स्टार्ट हुआ सोलहवीं शताब्दी में और ख़त्म हुआ सत्रहवीं शताब्दी में। यहाँ के ये किला बनवाया, उन्हीं के नाम पर इस जगह का नाम पड़ा बानसूर, जो कि उनका सरनेम था। तो आज ये चलते हैं अपन, थोड़ा सा एक्सप्लोर करते हैं, सीधे हाथ की तरफ चलते हैं। और आपको बता दूं, इस किले में नौ बुर्ज हैं और नौ बुर्ज इसलिए बनाए गए थे क्योंकि वो नव ग्रह को दर्शाते थे। हमारे नौ ग्रह हैं तो हर बुर्ज एक ग्रह को रिप्रेजेंट करता है। इस तरीके से ये जो है एक किला जो है मंदिर के लिए बनाया गया। अब यहाँ पे देखो, आपको मैं आपको दिखाता हूँ एक छोटा सा कक्ष जो कि आपको नज़र आएगा राजा रानी का महल। तो चलिए आपको इसके अंदर लेके चलता हूँ। इसकी जो हाइट है वो छः फीट है, मोटाई लगभग इसकी दो फीट के आसपास है। तो यहाँ पे देखो आपको सीधे हाथ की तरफ कक्ष नज़र आएंगे, जो कि उस समय पे राजा या रानी का रहा था। फिर उसके बाद एक छोटा सा कक्ष नज़र आता है। फिर इसमें अंदर चल के देखते हैं तो आपको यहाँ पे वही एक छोटे-छोटे कक्ष नज़र आते हैं। अब देखो इसमें यहाँ पे जो आप देख रहे हैं ये, ये पूरी तरीके से रोशनी के लिए होते थे, इतने बड़े-बड़े, ताकि इन कमरों में प्रॉपर रोशनी आ सके। सीधे हाथ की तरफ छोटा सा कक्ष है, आपको दिखा दें छोटा सा कक्ष जो कि उसमें आपको साफ नज़र आएगा कि स्नान घर बनाया गया अंदर, बीच में एक दीवार है छोटी सी, और ये कक्ष के अंदर स्नान घर, लैट बाथ का प्रचलन, ये जो है स्नान घर था उस समय का। तो आज ही अब चलते हैं कक्ष के ऊपर की तरफ। देखिए यहाँ पे अभी भी उस ज़माने में किसी तरह का कोई लेंटर यूज़ नहीं किया जाता था और ना ही कोई पटाव यूज़ किया जाता था। बिना लेंटर उसकी कारीगरी के देखो ईंटों से बना हुआ है ढांचा, छत जो बनी हुई है।
ये उस समय का ढांचा। आगे चलते हैं, आपको और भी बहुत सारी चीज़ें दिखाएँगे। अब हम थोड़ा सा आगे बढ़ रहे हैं। यहाँ पे देखो एक बुर्ज आ जाता है नॉर्मल सा, और इस बुर्ज में आप देखेंगे, मैं आपको दिखाता हूँ कुछ चीज़ें जो आपको लगेगा वाकई में इस्तेमाल था। अब ये छोटे-छोटे मोखले देख रहे हो आप, बेसिकली ये बनाए जाते थे फेस के आकार के। तो इसमें से देखो वहाँ जाके छोटा सा हो जाता तो इधर बड़ा, तो इसमें क्या होता था, अपना चेहरा ऐसे फंसा लेते थे और आराम से बाहर का साफ नज़र आता था कि कौन बाहर की तरफ से आ रहा है, कौन जा रहा है। और दूसरी चीज़ इसमें ये चीज़ थी कि जैसे वीआर में अपन अटैच हो जाते हैं तो इधर उधर का कुछ नज़र नहीं आता, इसी तरीके से ये टेक्नोलॉजी उस समय की है। जगह इतनी बड़ी छोड़ी गई, ये बेसिकली अटैकिंग के लिए की जाती थी, यहाँ से और यहाँ से ये सब चीज़ें जब देखेंगे पूरे बुरुज की तरफ देखेंगे तो ये अटैकिंग एरिया होता था और ये पीछे की साइड के लिए निगरानी पर रखा गया था। अब थोड़ा सा आगे चलते हैं अपन। अब ये देखो, ये पूरी जो दीवार है, जो परकोटा है इस महल का, इसकी मोटाई लगभग छः फीट है, मोटाई छः फीट है इस दीवार की, और ऐसे छोटे-छोटे होल पूरी दीवार पे बनाए गए। ये जब अपन जयपुर जाते थे तो अलवर और जयपुर के बीच का एक ये रियासत होती थी जो निगरानी के लिए बनाई गई थी। अब अपन थोड़ा सा नीचे की तरफ उतरते हैं तो आपको देखो यहाँ पे ये कक्ष नज़र आएगा। ये बेसिकली जो छोटे-छोटे कक्ष थे ये सैनिकों के लिए होते थे, उनके विश्राम करने के लिए बीच बीच में बने होते थे और वो निगरानी भी रखते थे इस किले की बावड़ी की तरफ। तो भाई ये उस ज़माने की बावड़ी देखो भाई, बावड़ी भी बहुत गहरी। ये अब तक के किलों में अलवर के जितने भी किले थे उनमें सबसे गहरी बावड़ी किले के अंदर हमें देखने को मिली है, जिसकी ऊंचाई नहीं भी मानो तो लगभग 30 फीट के आसपास है। और इसमें ना सीढ़ी नुमा एक चार सीढ़ियाँ बनी हुई हैं हर मंजिल पर। ऐसा लगता है कि लगभग छः छः फीट की हर मंजिल पर एक सीढ़ी बनाई गई, पटाव बनाया गया लेवल जांच करने के लिए, जो कि यहाँ के अस्तबल यानी घोड़ों के लिए पानी पीने की व्यवस्था थी, हाथियों के लिए पानी पीने की व्यवस्था थी, साथ ही साथ यहाँ के जितने भी पानी का काम होता था वो इसी बावड़ी से पूर्ण होता था। तो उसमें देखो सामने वहाँ वहाँ पे सीढ़ियाँ नज़र आ रही है, वहाँ से नीचे जाने का रास्ता भी बना हुआ है ताकि अगर पानी का लेवल कम भी हो तो किया जा सके। अब यहाँ से हमको एक चीज़ दिखाई दे रही है, वो देखिए सामने आपको दिख रहा है, वो है कुआँ। अब देखिए कुएं के जाने से पहले यहाँ पे इतना बड़ा एक एरिया बनाया गया है जो कि छिपकर वार करने के लिए है। इसमें आराम से आप छिप जाओ और जैसे ही कोई यहाँ से गुजरे उसमें आप वार कर दो। तो ये सुरक्षा की दृष्टि से बनाए गए थे। ये एक बुर्ज है उस समय का, और आज से जो सत्रह सौ साल पहले भाई ये है वो कुआँ जो कि ऊपर से अभी फ़िलहाल बंद कर दिया गया है। यह सतह से ही बहुत ऊपर बनाया गया, यानी पानी का लेवल उस समय बहुत ज़्यादा हुआ करता था, आज से लगभग 400 साल पहले। तो कम से कम 20 फीट की ऊंचाई तो इसकी ग्राउंड लेवल से है, बाकी कितना गहरा है ये हम नहीं जानते क्योंकि ये बंद कर रखा है। तो दोस्तों जहाँ अभी मैं खड़ा हूँ यहाँ से आप साइड में देखेंगे तो ये हर जगह इस बिल्डिंग में हर जगह दरवाज़ा है। बेसिकली ये जगह बनी है अस्तबल के लिए जिसमें घोड़े बांधे जाते थे उस समय के लिए, और इसमें एक नहीं दो नहीं यानी कितने घोड़े आ जाते थे ऐसे। ये देखिए पूरा जैसे बंटवारा किया हुआ है गेट बाय गेट, ये इसलिए दिए जाते थे इतने गेट ताकि घोड़ों को अच्छे से सांस मिल सके, सेपरेशन उनको मिल सके खड़ा रहने का। इधर ये किले में देखो एक जगह और बनी हुई है, ये वो जगह है बेसिकली जहाँ पर बोला जाता है ऐसा कि यहाँ कैदियों को कैद करके रखा जाता था, लेकिन अब ये पूरी तरीके से जो कमरा है, कक्ष है, जो जेल है, पूरी तरीके से टूट चुकी है आज के टाइम पे। तो ये बिना रख रखाव के जो कार्य हुआ है उसके चक्कर में इतनी अच्छी धरोहर को हम खोते जा रहे हैं। और ये बुर्ज देखिए सामने, ये कितना शानदार बुर्ज है, जहाँ से मतलब प्रॉपर ऐसा लगता था कि बानसूर के पर दूसरी साइड नज़र रखने के लिए बनाया गया था। तो दोस्तों यहाँ पे उस ज़माने का सीता राम जी का मंदिर जिसमें हनुमान जी भी विराजमान है, और इधर जो बना हुआ है ये मनसा माता का मंदिर है, जिसे यहाँ के लोगों ने पूंजी इकट्ठा कर इसका पुनः निर्माण कराया और इसकी रखरखाव कराई। और यहाँ पे है ये ये मेन दरवाज़ा जहाँ से ये शहर के भीतर से आता है रास्ता, और यहाँ पे आज के टाइम पे सीढ़ियाँ बनी हुई हैं जिसके पुनर्निर्माण के कारण जो ये सीढ़ियाँ हैं लगभग सौ से ज़्यादा सीढ़ियाँ हैं जो इस मंदिर तक लेके आती हैं आपको। दोस्तों ये था बानसूर का किला जो कि हमारे नौ ग्रह से जोड़ता है, जो कि पृथ्वीराज चौहान के वंशज से हमें जोड़ता है, और ये 400 साल पुरानी आर्किटेक्चर से हमें जोड़ता है। काफ़ी अच्छा किला जो देख रेख के अभाव में ख़त्म होता जा रहा है। व्लॉग को यहीं एंड करता हूँ। राम राम सर सभी को, खम्बा गणिसा राजस्थान, मेरा देश मेरा भारत। भाई यहाँ पे ना एक ये सुरंग और है जो कि बिल्कुल एंट्री गेट के साइड में बनी हुई है, और ये सुरंग बताते हैं कि महाराजा सूरजमल जाट ने बनवाई थी, जो कि अलवर तक जाती है और अलवर से वो भरतपुर जाती है। ये बीच बीच में क्षतिग्रस्त हो गई है, पर हाँ ये ज़रूर जाती है, ऐसा कुछ मानते हैं यहाँ के लोग। जो मानते हैं मैं वही आपको बता रहा हूँ।